नमस्ते दोस्तों, आज हम बात करेंगे सनस्क्रीन्स के बारे में। जिस तरह सारी बीमारियों के लिए हम कहते हैं कि prevention is better than cure, बिल्कुल वो ही हमारी स्किन केयर पर भी हमें लागू करना चाहिए। लेकिन इतने सारे वीडियो बनाने के बाद और आप लोगों के साथ इतना इंटरेक्शन करने के बाद मुझे ऐसा लगता है कि हम लोग प्रिवेंशन पर ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहे हैं। हमारी स्किन पर हम तरह-तरह के क्रीम्स, लोशन, मास्क का प्रयोग कर रहे हैं। इनमें प्रमुख हैं फेयरनेस क्रीम्स और स्टीरॉयड क्रीम्स। इन क्रीम्स के अंदर जो केमिकल्स होते हैं वो हमारी स्किन को सनलाइट से सेंसिटिव कर देते हैं, जिसकी वजह से धूप में बिना प्रोटेक्शन जाने से हमारी स्किन जल्दी जल जाती है और उसमें फिर दाग और धब्बे होने लगते हैं। इसलिए बहुत ज़रूरी है कि आप सनस्क्रीन लगाकर अपनी स्किन को प्रोटेक्ट करें। वैसे तो हम इंडियन लोगों का रंग गेहुआ होता है, इसलिए हमारी स्किन सनलाइट से इतनी सेंसिटिव नहीं होती है जितनी गोरे लोगों की होती है। जो लेडीज़ घर पर ज़्यादा रहती हैं या जिन लोगों का ज़्यादा समय ऑफिस में बीतता है, उनका काम हल्का कोकोनट ऑयल लगाकर या अपने मॉइस्चराइज़र में दो तीन ड्रॉप्स कैलेड्रिल लोशन मिलाकर लगाने से भी अच्छा चल जाता है। लेकिन यदि आपका काम बाहर घूमने का है या जब आप हिल स्टेशन पर छुट्टी मनाने जाएं या आप पहाड़ों में रहते हों और ठंड के दिनों में जब देर तक धूप में बैठते हो, तब आपको सनस्क्रीन का उपयोग अवश्य करना चाहिए। सूरज की किरणों में अल्ट्रावायलेट रेज होती हैं, उसमें जो अल्ट्रावायलेट बी किरणें होती हैं वो हमारी त्वचा की ऊपरी सतह को जलाती हैं और जो अल्ट्रावायलेट ए किरणें होती हैं वो स्किन के अंदर जाकर हमारी स्किन की जो पैडिंग होती है, जिसे हम कोलेजन टिश्यू कहते हैं, उसको नष्ट कर देती है। इसलिए आपने देखा होगा कि जो लोग पहाड़ों में रहते हैं उनकी स्किन 40-45 साल की उम्र में ही पतली हो जाती है और उनके चेहरे पे झुर्रियाँ पड़ने लगती हैं। सनस्क्रीन्स दो प्रकार के होते हैं, पहला है फिजिकल सनस्क्रीन और दूसरा है chemical sunscreen. Physical sunscreen UVA और UVB दोनों किरणों को हमारी स्किन के अंदर जाने से रोकते हैं। ये है टाइटेनियम डाइऑक्साइड और जिंक ऑक्साइड, और इनसे एलर्जिक रिएक्शन भी कम होता है। केमिकल सनस्क्रीन्स सिर्फ UVB किरणों को एब्जॉर्ब कर लेते हैं, लेकिन ये UVA किरणों को स्किन के अंदर जाने से नहीं रोक पाते हैं। अब इन दोनों में ज़्यादा अच्छा कौन सा सनस्क्रीन है? नेचुरली फिजिकल सनस्क्रीन, लेकिन ये बहुत गाढ़े या थिक होते हैं और एकदम सफ़ेद रंग के होते हैं। जैसे आपने देखा होगा क्रिकेटर्स अपने चेहरे पे जब वो फील्डिंग करते हैं तब लगा लेते हैं। ये सनस्क्रीन बहुत महंगे भी होते हैं, खास करके वो वाले जो कॉस्मेटिकली स्मूथ और ज़्यादा सफ़ेद नहीं होते हैं। आजकल ज़्यादा से ज़्यादा सनस्क्रीन में फिज़िकल और केमिकल दोनों एजेंट्स होते हैं, तो सनस्क्रीन खरीदते समय आपको देखना है कि उसमें फिज़िकल और केमिकल सनस्क्रीन दोनों के इंग्रेडिएंट्स हों। अब बात करते हैं कि जब हम सनस्क्रीन खरीदने जाते हैं तो कितने SPF यानी Sun Protection Factor या क्षमता का सनस्क्रीन खरीदें। SPF 15 आपको 93% प्रोटेक्शन देता है। SPF 20 आपको सूरज की किरणों से 95 प्रोटेक्शन देता है और SPF 30 आपको 97% प्रोटेक्शन देता है। अब बात करते हैं SPF 50 की, जिसकी कीमत SPF 30 से तकरीबन डबल है। वो आपकी स्किन को 98% प्रोटेक्शन देता है, यानी सिर्फ 1% ज़्यादा प्रोटेक्शन के लिए आप 100% से भी ज़्यादा पैसे दे रहे हो। एक बात और मैं आपको बताना चाहती हूँ कि जब आप सनस्क्रीन खरीदें तो हमेशा मल्टीनेशनल ड्रग कंपनी के सनस्क्रीन खरीदना सेफ़ है, क्योंकि फार्मा कंपनीज जो भी अपने प्रोडक्ट्स मार्केट करती हैं उनके पीछे काफ़ी रिसर्च होती है और वो बाय एंड लार्ज सेफ़ होते हैं। जब आप अपना सनस्क्रीन खरीदें तब SPF के साथ UVA और UVB प्रोटेक्शन का भी ध्यान रहे। सनस्क्रीन को घर से बाहर निकलने के आधा घंटा पहले लगाना चाहिए। 30 SPF के सनस्क्रीन का असर 4 से 5 घंटे तक रहता है। यदि आप इससे ज़्यादा धूप में रहते हैं तो 2 बार सनस्क्रीन लगाना चाहिए। ये वीडियो ख़त्म करने के पहले एक आखिरी बात बोलना चाहती हूँ।
यदि आप धूप में बाहर जाते समय अपना फेस कपड़े से ढकें, सिर ढकें, सिर पर टोपी या हैट पहनें और छाता लेकर चलें तो शायद आपको इतने महंगे सनस्क्रीन पर पैसा भी ना खर्च करना पड़े। आपके कपड़े, छाता, टोपी, ये सब फिजिकल सनस्क्रीन ही तो हैं। दोस्तों, आशा है आपको मेरा ये वीडियो पसंद आया है। सनस्क्रीन के बारे में आपको कोई और जानकारी चाहिए हो या कोई डाउट्स हो तो आप कमेंट बॉक्स में ज़रूर से क्वेश्चन भेजना, मैं आपको अच्छे से अच्छा जवाब देने की कोशिश करूँगी। Thank you.